नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम UPSSSC PET 2022 के लिए अंकित भाटी सर की ये बुक लेकर के आए हैं। आज की क्लास में हम Bhartiya Itihas का टॉपिक जो 5 नंबर में आना है उसे कंप्लीट करेंगे और आज की क्लास में हम मुगल साम्राज्य नामक टॉपिक कंप्लीट करेंगे। इस बुक को पढ़ करके आप 100% सिलेबस कंप्लीट करेंगे, 100% ये फ्री हमें हम प्रोवाइड कराएंगे और 100% आप परसेंटाइल प्राप्त कर पाएंगे। इससे पहले history से रिलेटेड और टॉपिक आ चुके हैं, अगर आपने वो ना देखे हों तो ज़रूर देख लीजिए। चलिए समय बर्बाद ना करते हुए आपके दिमाग की गागर में भरते हैं ज्ञान का महासागर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मुगल काल, मुगल काल या मुगल वंश, ठीक है। तो मुगल काल की जो स्थापना की थी या मुगल वंश की जो स्थापना की थी वो बाबर ने की थी, ठीक है। तो ये मुगल काल यहाँ से शुरू होता है और बाबर से शुरू होता है। तो बाबर जो है मुगल कालीन साम्राज्य का संस्थापक भी माना जाता है। तो बाबर का जो टाइम पीरियड है बारह सौ छब्बीस, सॉरी, पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर के 1530 तक है, ठीक है। भारत में मुगल सत्ता का संस्थापक बाबर था। बाबर का वास्तविक नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के नाम से ही मशहूर है, ठीक है। तो जहीरुद्दीन मोहम्मद इसका वास्तविक नाम था, तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, ठीक है। आगे देखते हैं, बाबर के पिता तैमूर वंशज और माता मंगोल वंश। तो मतलब यह है कि बाबर पिता की तरफ से तैमूर का वंशज था और माता की तरफ से मंगोल का वंशज था। बाबर का जन्म 19 फरवरी, गलत है ये टाइप, 14 फरवरी है, 14 फरवरी 1483 को फरगना में हुआ था। बाबर का भारत के विरुद्ध किया गया प्रथम अभियान 1518 से लेकर के 1519 के बीच यूसुफजइयों जाति के विरुद्ध था। इस अभियान में बाबर ने बाजौर और भीरा का किला जीता, जिस पर अपना अधिकार कर लिया। अप्रैल 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी से पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा, जिसमें इब्राहिम लोदी मारा गया, ठीक है। देखिए बाबर जो है 1526 से लेके 1530 तक चला है, ठीक है। तो इसमें क्या है आपका, ये जो टाइम पीरियड है इसके हर साल पे इसने एक युद्ध करा है और लास्ट में ये मर गया है, ठीक है। इसके लिए एक ट्रिक भी है, बाबर पानी पी के खाना खा के चंद घंटों में मर गया। तो बाबर पानी, पानी से हो गया पानीपत का युद्ध 26 में हुआ है। बाबर पानी पी के खाना, खानवा, खाना से हो गया खानवा का युद्ध, चंद से हो गया चंदेरी का युद्ध और घा से हो गया घाघरा का युद्ध। तो ये जो है युद्ध हैं 1526, फिर 27, फिर 28, फिर 29 और अंत में लास्ट में जो 1530 है उसमें बाबर मर गया है, ठीक है। तो ये क्रम से आप इस ट्रिक के द्वारा याद कर सकते हैं, बाबर पानी पी के खाना खा के चंद घंटों में मर गया। आगे देखते हैं, इस युद्ध में बाबर ने पहली बार प्रसिद्ध तुलगामा युद्ध पद्धति का प्रयोग किया और युद्ध में तोप तोपों को सजाने के लिए उस्मानी पद्धति का प्रयोग किया। ठीक है, बताया ये जाता है कि जो बाबर था, बाबर की सेना बहुत छोटी थी और जो इब्राहिम लोदी था उसकी सेना बहुत बड़ी थी, परंतु क्या था, उसने ये पद्धतियों का यूज करके इस युद्ध में विजय हासिल कर ली थी। पानीपत के युद्ध में तोपखाने का नेतृत्व उस्ताद अली और मुस्तफ़ा ने किया। ये उसके प्रमुख तोपची थे जो कि उस्ताद अली और मुस्तफ़ा थे। मार्च 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच खानवा का युद्ध हुआ। इस युद्ध में बाबर ने जिहाद का नारा दिया। ठीक है, बाबर ने कहा कि अगर इस युद्ध में आप जीत जाओगे तो आपको जिहाद मिलेगी, जिहाद का नारा दिया। ठीक है, इस्लाम खतरे में है, इस तरह से नारा दिया। इस तरह से उनमें जोश आ गया उसकी सेना में और उसने राणा सांगा को हरा दिया। जनवरी 1528 को चंदेरी के शासक मेदिनी राय और बाबर के बीच युद्ध हुआ। चंदेरी का युद्ध ये बोला जाता है और इसमें युद्ध में भी विजय बाबर की हुई। 1529 में घाघरा का युद्ध हुआ महमूद लोधी के साथ और इसमें महमूद लोधी पराजित हो गया। इसमें भी विजय बाबर की हुई। 26 दिसंबर उन्नीस पंद्रह सौ तीस को बाबर की मृत्यु आगरा में हो गई। बाबर ने मुनैयान पद्धति का सृजन किया। उसने अपनी आत्मकथा बाबरनामा तुर्की भाषा में लिखी। देखो दो इंपॉर्टेंट है, मोनैयान पद्धति किसने सृजन की है? बाबर ने की है। और बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी? तुर्की भाषा में लिखी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। क्यों? क्योंकि बाबर जो है मुगल काल का है और मुगल कालीन भाषा थी फारसी। ठीक है, परंतु बाबर अपना जो अपनी आत्मकथा है वो किस भाषा में लिख रहा है? तुर्की भाषा में लिख रहा है। अब बात करेंगे हम हुमायूं की। हुमायूं का जो टाइम पीरियड है, हुमायूं का जो टाइम पीरियड है वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, 1530 से 1540 और 1555 से 1556। ठीक है, हुआ क्या था, बीच के टाइम पर ये सत्ता में नहीं रहा था। चलिए देखते हैं। 30 दिसंबर 1930 को, 1930 गलत टाइप हो गया, सिंपल सी बात है, ये 1530 रहेगा। ठीक है, तो 1530, ठीक है, 1530 को 22 वर्ष की अवस्था में हुमायूं का राज्याभिषेक हुआ। हुमायूं ने 1531 में कालिंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव पर अपना आक्रमण, पहला आक्रमण किया। 27 जून पंद्रह को हुमायूं और शेर खां के बीच चौसा का युद्ध हुआ, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ। ठीक है, आगरा और दिल्ली पर शेरशाह का अधिकार हो जाने के बाद हुमायूं सिंध होता हुआ ईरान के शाह के पास चला गया। ठीक है, अब आगे की बात करेंगे, वो मतलब अपने सत्ता से हट गया है। ठीक है, हुमायूं 1555 में अफगान सेना और मुगल सेना के बीच सरहिंद का युद्ध हुआ। मुगल सेना का नेतृत्व बैरम खान ने किया। इस युद्ध में अफगानों पर अफगानों की पराजय हुई। सरहिंद की विजय के बाद 1555 में एक बार फिर पुनः दिल्ली का तख्त हुमायूं पर बैठने का सौभाग्य मिल गया। दिल्ली के तख्त पर हुमायूं बैठ गया।
हुमायूं की दूसरी बार बादशाह बनने के लिए एक साल बाद जनवरी 1556 ईस्वी में दीन ए पनाह नामक पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। मतलब मात्र एक साल के लिए सत्ता में रह पाया और उसकी मृत्यु हो गई सीढ़ियों से गिर के। ठीक है, एक पुस्तकालय है दीन ए पनाह। ये क्वेश्चन का बार बार बनता है कि हुमायूं की मृत्यु कैसे हुई थी, तो दीन ए पनाह नामक पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिर करके। अब बात करेंगे हम अकबर की। अकबर का टाइम पीरियड है 1556 से लेकर के 1605। देखिए कितना लंबा टाइम पीरियड है, ठीक है। अब पढ़ते हैं अकबर के बारे में। अकबर का राज्याभिषेक अल्पवयस्क में ही 14 फरवरी 1556 को हो, पंजाब के काला कालानौर नामक स्थान पर हुआ था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार बनता है कि कब हुआ था 1556 में और कहाँ हुआ था, पंजाब के कालानौर नामक स्थान पर। अकबर के बचपन का नाम जलाल था। अकबर के शिक्षक का नाम अब्दुल लतीफ़ था। ये क्वेश्चन कई बार बनते हैं, बचपन का नाम है, शिक्षक का नाम है। 1556 से 1560 तक बैरम खान ने अकबर को प्रशासन का संरक्षण दिया, ठीक है, सारा कुछ समझाया उसे कैसे कैसे आपको शासन करना है। बैरम खां की ईमानदारी के कारण उसे खान ए खाना की उपाधि से सम्मानित किया गया था। आगे देखते हैं, 5 नवंबर 1556 को अकबर और हेमू के बीच पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ। ये क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि पानीपत का द्वितीय युद्ध किस किस के बीच में हुआ है, अकबर और हेमू के बीच में हुआ है, ठीक है। तो अकबर और हेमू के बीच पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ जिसमें हेमू की पराजित हुई थी, पराजय हुई थी। फलतः अकबर को दिल्ली और आगरा का शासक घोषित किया गया। हेमू विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाला भारत का चौदहवां शासक था। हेमू ने क्या किया है, विक्रमादित्य की उपाधि धारण की है। अकबर ने पंद्रह में दास प्रथा का, पंद्रह में तीर्थ कर, तीर्थ यात्रा कर और पंद्रह में जजिया कर समाप्त कर दिया। देखो लाइन से दे रखे, बहुत बढ़िया दे रखा है, बासठ तिरसठ चौसठ। देखो बासठ में दास प्रथा, तिरसठ में तीर्थ कर यात्रा, तीर्थ कर यात्रा पर तीर्थ वो तीर्थ यात्रा पर जो कर होता है उसे समाप्त कर दिया और चौसठ में जजिया कर समाप्त कर दिया। आगे देखते हैं, फिफ्टीन सिक्सटी सेवन में अकबर ने चित्तौड़ विजय के उपलक्ष्य में फतेह नामा किया। अकबर ने गुजरात विजय की स्मृति में फतेहपुर सीकरी पर एक बुलंद दरवाजा का बनवाया, ठीक है, बुलंद दरवाजा निर्माण किया था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि अकबर ने बुलंद दरवाजा कब बनवाया था, गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। अकबर ने धार्मिक विषयों पर वाद विवाद के लिए 1575 में एक इबादत खाना की स्थापना की, 1575 में। पंद्रह सौ सेवेंटी नाइन, फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में अकबर ने मजहर की घोषणा की। मजहर नामक दस्तावेज का प्रारूप शेख मुबारक ने तैयार किया था। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने सभी धर्मों को सामंजस्य स्थापित करने के लिए तौहीद ए इलाही और दीन ए इलाही, तौहीद ए इलाही या फिर दीन ए इलाही नामक नया धर्म परिवर्तित किया। तौहीद ए इलाही धर्म में क्या था कि अकबर ने सभी धर्मों की जो खास खास बातें थी, इंपॉर्टेंट बातें थी, वो सब एक जगह कर दी, जिससे कि क्या था कि हिंदू मुसलमानों के जो मत पलट रहे थे उनको रोकने के लिए उसने तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही नामक धर्म एक अलग धर्म बना दिया।
सूफी मत की आस्था जताते हुए अकबर ने चिश्ती संप्रदाय को प्रश्रय दिया। शेख सलीम चिश्ती के परम भक्त थे। अकबर किसके भक्त थे? शेख सलीम चिश्ती के। पंद्रह सौ तिरासी में अकबर ने एक नए कैलेंडर इलाही संवत को जारी किया। अकबर के दरबारी लेखक अबुल फजल को अकबर ने अकबरनामा ग्रंथ की रचना की। किसने की थी अकबरनामा की? अबुल फजल ने। चार बाग बनाने की प्रथा अकबर ने शुरू की थी। चार बाग किसने बनाया था? अकबर ने बनाया था। अकबर वाद्य यंत्र या नगाड़ा बजाने का शौकीन था। यहाँ तक हमारा अकबर कंप्लीट हो गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए हैं, पेपर में जरूर आएंगे, ठीक है। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दीजिए और बेल आइकन पर ऑल क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और वीडियो को स-, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको किस सेशन से रिलेटेड वीडियो चाहिए। चलिए अब बात करते हैं जहांगीर की। जहांगीर का जो टाइम पीरियड है वो 1605 से लेकर के 1627 ईस्वी तक है। जहांगीर का जन्म अगस्त पंद्रह सौ, अ, सिक्सटी नाइन मतलब पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से मरियम उज्जमानी के गर्भ से हुआ था, ठीक है। शेख सलीम चिश्ती जो आपके चिश्ती समुदाय के थे, ठीक है, उन्होंने जो है इनको आशीर्वाद दिया था। उसके बाद जो मरियम उज्जमानी के गर्भ से इनको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी, किसको? अकबर को। तो ये जहांगीर ऐसे पैदा हुए थे, ठीक है। अक्टूबर 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु के बाद सलीम, नू-, नरुद्दीन महमूद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि से अब मुगल साम्राज्य का संस-, मुगल साम्राज्य का शासक बना, ठीक है। तो सलीम जो थे वो न-, नरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि के साथ ये शासक बन गए थे। नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी। इन दोनों का विवाह 1611 ईस्वी में हुआ था। नूरजहां के बचपन का नाम मेहरू निशा था। उनके पिता का नाम ग्यास बेग था। जहांगीर ने आगरा के किले पर ज-, न्याय की जंजीरें लगवाई थी, ठीक है। बताया ये जाता है कि अकबर ने, सॉरी, जहांगीर ने जो है आगरा के किले के बाहर जो है न्याय की जंजीर लगवाई थी, जिनको बजा करके कोई भी राजा से कभी भी न्याय मांग सकता था। पर इस बात का कहीं भी उल्लेख नहीं मिलता है कि किसी ने उन जंजीरों को बजाया था। भाई सिंपल सी बात है, बादशाह सो रहे हैं, किसी बात से नाराज हो गए, अब रात को तुम घंटी बजा रहे हो तो भाई बादशाह नाराज हो गए तो नेक्स्ट देर में आपको क्या दे देंगे, फांसी दे देंगे, दिक्कत हो जाए। तो वैसे अभी तक मतलब जितनी भी बुक्स हमने देखी हैं उनमें ये कहीं स्रोत नहीं मिलते हैं कि किसी ने उस जंजीर को बजाया भी था। आगे देखते हैं, जहांगीर ने 1602 ईस्वी में वीर सिंह बुंदेला द्वारा अब्दुल फजल की हत्या कर दी, करवा दी थी। जहांगीर ने 1612 में पहली बार रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया और अपनी कलाई पर राखी बंधवाई। जहांगीर के शासनकाल में 1623 में शहजादा खुर्रम, मतलब कि शाहजहां की बात हो रही है, शाहजहां के विद्रोह को महाबत खान ने दबाया, ठीक है। शाहजहां ने जो विद्रोह किया था उसको किसने दबाया? महाबत खान ने दबाया।
जहांगीर ने जहांगीर ने सूरदास को संरक्षण दिया और उसी के संरक्षण में सूरसागर की रचना हुई। किसको संरक्षण दिया जहांगीर ने? सूरदास को, और सूरसागर की उन्होंने रचना की। आगे देखते हैं, जहांगीर के शासनकाल में सर थॉमस रो सम्राट जेम्स का दूत जो था वो भारत आया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बनता है, सर थॉमस रो किसके शासनकाल में आए थे? जहांगीर के शासनकाल में आए थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पेपर में पूछा गया है। नूरजहां की माँ असमत बेगम ने इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किया, तो ये क्वेश्चन भी पेपर में कई बार आया है, तो आप इसको दिमाग में रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक हमने कंप्लीट नूरजहां सॉरी जहांगीर पढ़ लिया है, ठीक है। अब बात करेंगे हम शाहजहां की, मतलब कि खुर्रम की। तो शाहजहां का जो टाइम पीरियड है 1627 से लेकर के, ये गलत टाइप हो गया, 1627 से लेकर के 1658 तक है, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं इसमें। शाहजहां का जन्म लाहौर पंद्रह सौ बानवे में मा, मारवाड़ राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई जोधाबाई के गर्भ से हुआ था। शाहजहां के बचपन का नाम क्या था? खुर्रम था। 1628 ईस्वी में शाहजहां का आगरा में राज्याभिषेक कराया गया। शाहजहां के शासनकाल का पहला विद्रोह 1628 में बुंदेल बुंदेला के शासक जुझार सिंह से किया था। मोहम्मद सैयद मीर जुल्मा, जो कि मीर जुल्मा के नाम से जाने जाते हैं, शाहजहां को कोहिनूर हीरा भेंट किया, ठीक है। तो शाहजहां के पास अब कोहिनूर हीरा आ चुका है यहाँ से, ठीक है। आगे बात करते हैं, अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने आगरा में ताजमहल का निर्माण कराया। ये क्वेश्चन कई बार आता है पेपर में, ठीक है, और आपको पता ही होगा कि ताजमहल फेमस ही इसीलिए है। 1638 में शाहजहां ने राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया। शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समुंदर की उपाधि दी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, गुण समुंदर। शाहजहां के पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक बुद्धिमान विद्वान था। उसने सही ए अकबर नाम से उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया। दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच 15 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को धर्मट का युद्ध हुआ, ठीक है, मतलब सत्ता के लिए युद्ध हो रहा है कि कौन उत्तराधिकारी रहेगा, ठीक है। 8 जून सोलह सौ अट्ठावन को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया और सोलह सौ छियासठ मतलब कि लगभग कितने साल हो गए, छः छः और दो आठ, आठ साल बाद ये जो है चौहत्तर वर्ष की अवस्था में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। सोलह सौ छियासठ में किसकी मृत्यु हो गई, शाहजहां की मृत्यु हो गई। अब बात करते हैं हम, औरंगजेब बैठ गया है गद्दी पे, ठीक है, अट्ठावन में ही, ठीक है, औरंगजेब। अब देखिए आपको यहाँ पे मैं ट्रिक एक बता देता हूँ, जिससे क्या है कि ये जो मुगल वंश के जो भी आपके शासक हैं उनका नाम क्रम से याद रहेगा, कंफ्यूजन नहीं होगा कौन किसका बेटा है, ठीक है। इसकी ट्रिक क्या है, आपकी ट्रिक है, एक सेकेंड, ट्रिक है बहू आजा शादी में आज, ठीक है। तो बा से हो गया बाबर, हु बहू, हु से हो गया हुमायूं, बहू आजा, आ से हो गया अकबर, आ जा, जा से हो गया जहांगीर, बहू आ जा, शाह से हो गया शाहजहां, शाहजहां, ठीक है, शादी में, ठीक है, शादी में आज, और आज से हो गया औरंगजेब, ठीक है। तो इस तरह से क्रम से आप इन सबको याद कर सकते हैं, बहू आजा शादी में आज, ठीक है। अब बात करते हैं आगे औरंगजेब की। औरंगजेब का टाइम पीरियड है सोलह सौ अट्ठावन से लेकर के सत्रह सौ सात तक। औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर सोलह सोलह सौ अठारह में दोहाद गुजरात में हुआ था। सोलह सौ सैंतीस में दिलरास बानो बेगम के साथ औरंगजेब का निकाह हुआ या विवाह हो गया। सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब ने आगरा में अपना राज्याभिषेक कराया। इसके बाद देवराई इसके बाद देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद सोलह सौ उनसठ में औरंगजेब ने दिल्ली में दूसरी बार अपना राज्याभिषेक कराया, ठीक है। दो बार राज्याभिषेक हुआ। ये क्वेश्चन कई बार बनता है कि दो बार राज्याभिषेक कराने वाला कौन है? औरंगजेब। और दो बार क्या नाम है, गद्दी पर बैठने वाला कौन है? हुमायूं है। मीर मोहम्मद हकीम औरंगजेब के कौन थे? गुरु थे। औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था, उसे जिंदा पीर भी कहा जाता था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जिंदा पीर कौन है, तो औरंगजेब है। औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी में जजिया कर को पुनः लागू कर दिया, जो अकबर ने फिनिश किया था उसको औरंगजेब ने फिर से चालू कर दिया। सोलह सौ तिरसठ में औरंगजेब ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि धारण उपाधि दी, ठीक है। औरंगजेब ने औरंगजेब ने सोलह सौ अड़सठ में हिंदू त्योहारों और उत्सवों को मनाने जाने पर रोक लगा दी, हिंदू त्योहारों पर रोक लगा दी बिल्कुल। सोलह सौ पिचासी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को औरंगजेब ने मुगल साम्राज्य में मिला लिया। औरंगजेब की मृत्यु 20 फरवरी 1707 ईस्वी को हुई। औरंगजेब ने औरंगाबाद में बीबी का मकबरा का निर्माण किया। तो बीबी का जो मकबरा बना है वो उनकी बीवी के नाम, बीवी की, अपनी बीवी के लिए ही बनाया, दिलरास बानो बेगम के लिए, ठीक है। बीबी का मकबरा, बीबी बोलते थे उसे उपनाम में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ तक हमने औरंगजेब से रिलेटेड सारे फैक्ट्स देख लिए हैं। अब हम मुगल काल के प्रमुख अधिकारी और उनके कार्यों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको किस से रिलेटेड वीडियो चाहिए, किस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए, कौन सी बुक का सेशन हमें आपको चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अब यहाँ पर हमें पद दे रखे हैं और इनके कार्य देखें, कौन सा मुगल काल का अधिकारी कौन सा कार्य करता था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सूबेदार, सूबेदार क्या करता था? प्रांतों में शांति स्थापित करने का कार्य करता था। दीवान क्या कार्य करता था? प्रांतीय राजस्व का प्रधान था, ठीक है, राजस्व को इकट्ठा करने वाला आदमी था। बख्शी प्रांतीय सैन्य प्रधान था, मतलब सैनिकों का प्रधान था ये। कोतवाल नगर का प्रधान था। शिकदार परगने का प्रमुख अधिकारी था।
अमल गुजार जिले के प्रमुख राजस्व अधिकारी थे और आमिल ग्राम के कृषकों से प्रत्यक्ष संबंध बनाना एवं लगान निर्धारण करना ये इनका कार्य था। ठीक है, तो यहाँ तक हमने मुगल काल कंप्लीट कर लिया है। आपको ये सेशन जरूर पसंद आया होगा। ठीक है, आप वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।